आज दो तारीख है, दो मार्च। आज से प्राइवेट फॉर्म भरने शुरू होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले हमने वेबसाइट पे चेक किया, अभी तक फॉर्म नहीं आए। रात हमने 12 बजे भी चेक किया था कि आपको अपडेट दें कि एक्चुअल में फॉर्म चल गए हैं या नहीं चले हैं, और चले हैं तो किस क्या तरीका रहेगा भरने का, उसको थोड़ा भर के हम देखते हैं क्या प्रोसेस है उसका, क्या प्रोसीजर रहेगा, वो थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। आपको बता दें जो हमसे अभी जुड़े हैं या फिर ये हमारी पहली वीडियो है जो वो देख रहे हैं, हम सन 2014, 24 दिसंबर 2014 से कंप्यूटर सेंटर पे काम कर रहे हैं फॉर्म वगैरह भरने का, तो थोड़ी बहुत जानकारी हमें है, हम उसके बेस पे आपको बताते हैं। जितने फ़ोन कॉल्स हमारे पास आज आएंगे या कल आएंगे उसके बेस पे हम आपको बताते हैं कि अभी जो है मैटर चल क्या रहा है। अब मान के चलो मैं एक वो स्टूडेंट हूँ कि मुझे बीए में एडमिशन लेना है या बीकॉम में लेना है, तो भाई प्राइवेट में जब मुझे एडमिशन लेना होगा तो मैं पूछूंगा कि भाई मैं सबसे पहला तो डाउट ये है कि मैं शामली से हूँ, मुजफ्फरनगर से हूँ, सहारनपुर से हूँ। इसके लिए CCSUniversity ने एक नोटिस जारी करा है, आपको पता है उस चीज़ का कि भाई आपके जो जो फॉर्म निकलेंगे प्राइवेट वो निकलेंगे एक अलग तरीके से, अलग नोटिस के माध्यम से निकलेंगे। अब वो भी इसमें बच्चे आएंगे जिन्होंने first year, second year, third year, मतलब फर्स्ट ईयर कर चुके हैं या सेकंड ईयर कर चुके हैं, ग्रेजुएशन अगर हो थर्ड ईयर में वो हैं, तो उनका ये सवाल रहेगा कि भाई मैं कैसे फॉर्म भरूंगा। तो ये सवाल अकेले आपका नहीं है, हम कैफ़े वाले हैं, हमें खुद नहीं पता, हम हमें पता तब चलेगा जब ये फॉर्म एक्चुअली आ जाएंगे। जब ये आ जाएंगे तब हमें पता चलेगा कि भाई जो फॉर्म नंबर डाल के सेकंड ईयर का बच्चा जो इन तीनों जिलों से अलग का है वो फॉर्म भर रहा है। जब फॉर्म आ जाएंगे तभी पता चलेगा, ठीक है ना। तो ये तो एक डाउट हुआ आपको। अगर इस चीज़ को हम और थोड़ा एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझाएं तो एग्जाम्पल हमारे ज़्यादातर ख़राब रहते हैं, लेकिन हम अगर समझाएं, अभी शिवरात्रि गई है, हैप्पी शिवरात्रि बोलना हम भूल गए थे, माफ़ी चाहते हैं उसका। हमें किसी अकाउंट पे डालना चाहिए था, लेकिन हम ये चाहते हैं कि जो भी हम मैसेज डिलीवर करें वो थोड़ा इफेक्टिव हो, तो उसके चक्कर में कभी-कभी रह ही जाता है। फिर हम सोचते हैं कि सिर्फ हैप्पी शिवरात्रि लिख के ही भेज देते। हमने बहुत सोचा कि Twitter पे जाएं, Twitter पे एक अच्छा सा मैसेज ले और आपको डिलीवर करें, लेकिन हम नहीं हो पाया, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, ठीक है ना। तो मान के चलो कि शिवरात्रि पे जो जलाभिषेक होता है शंकर जी पे, तो वो क्या हुआ कि भाई आज मान के चलो शिवरात्रि है और सुबह के बज रहे तीन, तो वहाँ पे बोला कि भाई पंडित जी ने बोला है कि जल को मत चढ़ाना है, शिवलिंग पे जल को मत चढ़ाना। तो सभी जने भाई सोच के बैठे कि भाई हर बार शिवलिंग पे जल नहीं चढ़ता है और जल को मना कर रहे हैं, वो पंडित जी कितने बजे आएंगे, पाँच बजे भैया द्वार खुलेंगे, पाँच बजे आपको मौका मिलेगा। तो भाई क्या होगा यहाँ पे।
जब शिवलिंग पे जल नहीं चढ़ेगा तो क्या होगा? पाँच बजने में दस मिनट पहले पंडित जी आए, दरवाज़ा खुला, पंडित जी ने पानी मंगाया कि भाई जाओ जल लेके आओ। उन्होंने कहा कि आप तो मना कर रहे थे कि जल लेके आओ, जल लेके आए, उसमें दो दाने चीनी के डाले और वो जाके जल चढ़ा दिया कि जल अकेला खाली जल नहीं चढ़ाना था, उसमें दो दाने चीनी के डालना सही होता है। तो बस चेंज क्या हुआ इस प्रोसीजर में, दो दाने चीनी के, उन्होंने जो बोला था वो गलत तो नहीं था। इसी तरीके से नई शिक्षा प्रणाली के तहत RegularForm शुरू हुए, उसमें बोला कि भाई चेंजेस होंगे। चेंजेस क्या हुए कि माइनर में नन करना है और वोकेशनल में जो चढ़ाना है। एक कोर, एक कोर्स होगा। हमने एनआरईसी में टीचर से बात करी, उन्होंने बोला कि भाई हर कॉलेज का, सॉरी हर क्लास का आपका एक अलग सब्जेक्ट होगा और जो बीए हैं उसमें दो कोर्स वो छंटवा रहे हैं। अगर कोई बच्चा फॉर्म भरने आ रहा है तो हम बोल रहे हैं कि भाई कॉलेज से पता करो आपका सब्जेक्ट है कौन सा। ये चीज़ हुई। तो कुल मिला के अभी किसी को अगर आप पूछोगे भी या फिर कहीं पे आप देखोगे भी, देखो CCSUniversity का फिलहाल जो अपडेट आई है उसके अकॉर्डिंग आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि भाई फॉर्म का पैटर्न क्या रहेगा, फॉर्म को भरते हुए चीज़ों किस किस चीज़ों की ज़रूरत होगी। अब आपको हम अगर बताएँ, बहुत से बच्चों का डाउट ये है कि मुझे करनी है एमए फर्स्ट ईयर प्राइवेट, लेकिन मेरी बीए में सेकंड ईयर में बैक है जिसकी वजह से मेरा बीए क्लियर नहीं है, तो क्या मैं फॉर्म भर सकता हूं या भर सकती हूं? तो भाई आपके लिए हमें नहीं पता कि फॉर्मेट क्या आएगा सेकंड ईयर में। अब, अब जो एग्जामिनेशन फॉर्म चल रहे थे ना, तो उसमें क्या होता था, उसमें लिखा आता था कि अगर आपके पास पिछले साल के नंबर नहीं है, मार्क्स नहीं है, तो आप वहां पे वन वन डाल सकते हो कि मैक्सिमम मार्क्स वन और ऑब्टेन मार्क्स वन। तो इसका समाधान, सॉल्यूशन कॉलेज का, कॉलेज के पास मिलेगा, वो भी तब जब फॉर्म चल जाएंगे और एक दिन इनको पूरा हो जाएगा। अगले दो दिन में, आज और कल, अगर आप फॉर्म चल गए तो इस वीडियो की वैल्यू रहेगी, इस वीडियो से आपको फायदा होगा, क्योंकि तीसरे दिन सबको पता चल जाएगा कि क्या है मेथड, क्या नहीं है, और हम भी उसके बारे में वीडियो तब तक बना चुके होंगे। तो अभी की जो कंडीशन है उसके हिसाब से आप समझो। देखो अगर आज फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे तो ऐसा नहीं है कि शाम को ख़त्म हो जाएंगे या कल ख़त्म हो जाएंगे। हमने आपको हर बार बोला है कि जब भी फॉर्म चलें उसे दो या तीन दिन मत भरा करो। पिछली भी वीडियो में हमने, हमने आपको बोला था, अगर आपने वीडियो पूरी देखी हो, कि उस फॉर्म को दो या तीन दिन मत भरना, फॉर्म लगभग बीस पच्चीस दिन चलेंगे, जितनी गलतियां होंगी शुरू में ही होंगी। अब जो RegularForm चल रहे थे ना, जो माइनर और, अ, वोकेशनल सब्जेक्ट थे, उसमें फॉर्म भरे गए। हमने क-, कैफ़े पे फ़ोन करके पूछा, जहांगीरपुर में हमारा कैफ़े और खुर्जा में हमने फ़ोन करके पूछा कि कितनी फ़ीस आ रही है, उन्होंने कहा बारह सौ फीस। तो हमने बारह सौ रुपये फ़ीस बताई बच्चे को और बोला कि दो तीन दिन बाद आना।
उसके बाद न्यूज़पेपर में खबर आई, ये चीज़ हमने वीडियो में भी बताई थी कि फॉर्म मत भरना, अभी भी हम बोल रहे हैं। वीडियो उसमें खबर आई अखबार में जिस, जिसमें बोला गया कि टीचर के लिए मीटिंग आयोजित की गई है, उसका हमने वीडियो नहीं बनाई क्योंकि वो आपके लिए नहीं थी, उसमें कोई आईडी पासवर्ड नहीं था या लिंक कोई नहीं थी, आप उसे ज्वाइन नहीं कर सकते थे। अगर ज्वाइन करते तो हम भी उसको ज्वाइन करके खुद से एक छोटी सी वीडियो बना देते। तो उसमें उन्होंने बोला यूनिवर्सिटी ने टीचर के लिए थी कि किस तरीके से फॉर्म को भरवाना है, क्योंकि गलती कर रहे थे बच्चे। अब जो गलती करेंगे तो भीड़ कहाँ लगेगी, यूनिवर्सिटी में ही तो लगेगी, रूम नंबर 309 में कान खाएंगे बच्चे जाके वहाँ पे कि ऐसा हो गया। तो बच्चे को कभी भी ऐसे नहीं करना चाहिए तुरंत से कि भाई फॉर्म आए और एकदम से आपाधापी पे पड़ गए। हमेशा गलतियां पहले दो या तीन दिन में होंगी और जो भी रूल्स निकलेंगे, अभी आपको पता है कि जो तीन जिले हैं उनके अलग कर दिए गए हैं, उनकी यूनिवर्सिटी अलग है, उनका जो भी पैटर्न होगा अभी किसी को नहीं पता, हमें नहीं किसी को भी वो नहीं पता। खुद कॉलेज वालों में आप पूछो, पूछोगे ना तो कॉलेज वालों को भी नहीं पता होगा उसका, ठीक है। तो जैसे ही उनकी अपडेट आएगी उनका पता चल जाएगा। यूनिवर्सिटी में जा सकते हो तो शायद ही वहाँ पर कोई आपको बता दे कि भाई एक्चुअल में किस तरीके से फॉर्म भरे जाएंगे, क्या अभी होगा। फिलहाल जब तक फॉर्म नहीं आएंगे तब तक कुछ भी कहना पॉसिबल नहीं है। तो अभी के लिए आपके लिए जो अपडेट है वो इतनी है कि दो या तीन दिन के लिए आराम से बैठे, चीज़ों को सही तरीके से चीज़ों का विश्लेषण करें, एनालाइज करें कि क्या अभी चल रहा है, फॉर्म कैसे भरे जा रहे हैं। फॉर्म भरे नहीं, ये नहीं है कि तीन दिन में तुरंत ही भाई सीट फुल हो जाएगी, तीन दिन में कभी सीट फुल नहीं होगी। तीन दिन में जो होगा सबसे ज़्यादा वो होगी गलतियाँ। तो आप फॉर्म को आराम से बैठे। हमारे पास अगर कोई कैफ़े पे कोई आता है तो हम एक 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 स्टेप लेके चलते हैं, मतलब मना नहीं करते फॉर्म भरने की। जब कोई आता है सलाह ज़रूर देते हैं, लेकिन ऐसा है कि पहले हम फॉर्म को खोलते हैं, फॉर्म में सारी की सारी अपडेट देखते हैं। फॉर्म अगर सही चल रहा है, नाम पूछता है, पापा का नाम पूछता है, पुरानी मार्कशीट की अपडेट पूछता है, लेकिन अगर नहीं भरने होते तो इंस्ट्रक्शन नीचे ही दिए होते हैं कि अगर आपके पास पुरानी मार्कशीट नहीं है या बैक है तो आपको करना क्या है। सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं तब जाके सारा कुछ डिसीजन लेते हैं कि भाई आपको फॉर्म भरना रहेगा या फिर नहीं। कोई भी ऐसी मान के चलो RegularForm भरना है, उसमें माइनर सब्जेक्ट आया, वोकेशनल सब्जेक्ट आया, हम रुक गए। हमने कहा कॉलेज में पता करो इस चीज़ का क्योंकि इसका कोई अपडेट नहीं आई है। और एक नोटिस आया था बत्तीस पेज का, वो हमने सारा रीड करा लेकिन उसमें कुछ क्लियर नहीं हुआ, तो कॉलेज में पूछना अनिवार्य था वो, ठीक है। तो अभी आप एक काम करो, अगर आप PrivateForm भर रहे हो और अगर आज फॉर्म खुल गए, किसी भी टाइम फॉर्म खुल सकते हैं, हम रेगुलर चेक कर रहे हैं, और फॉर्म का पता हमारी website OnlineFormInfo dot com से चल जाएगा, जहां पे आप आपको लिंक भी मिलेगी और उसमें जो, जो भी ज़रूरी चीज़ है वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अभी आप टेंशन मत लें, आराम से बैठें दो या तीन दिन। इसके बारे में आपसे ज़्यादा टेंशन हमें है, हम किसी कॉलेज से बात करेंगे। जितनी भी प्रॉब्लम आपको हो रही है और आप हमारे ग्रुप में पूछ रहे हो, उन सबको एनालाइज करके हम माफ़ी चाहते हैं, हम आपको रिप्लाई नहीं कर पाए पिछले तीन चार दिनों में, क्योंकि बीएसएफ की लास्ट डेट थी, हमने बदला लगाया था ना लास्ट डेट रिमाइंडर, उसमें हम लगे हुए थे। हालाँकि इस बार अच्छे से हमने फॉर्म को तरीके से निपटाया। पहली बार ऐसा हुआ कि लास्ट डेट के दिन हमारे पास बहुत कम काम था, नहीं तो बहुत ज़्यादा बर्डन हो जाता है। हमने हर दिन लग के सारे के सारे फॉर्म निपटाए हैं, तो उनकी वजह से भाई ऐसा था। अभी सी एच एस एल की, सी I S F की लास्ट डेट है। इसी बीच हम आपके लिए टाइम ज़रूर निकालेंगे। अगर आपको कोई भी दिक्कत होगी, हम ग्रुप से आपके मैसेज को एनालाइज करते हैं, टाइम मिलता है तो, या फिर हमारे एडमिन हमें पर्सनली मैसेज बताते हैं भेज के कि ये दिक्कत आ रही है बच्चों को, तो हम उसका समाधान करने की कोशिश करते हैं और उस चीज़ पे वीडियो जल्दी से जल्दी लाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो ये भाई वीडियो थी। फिलहाल जैसे भी अपडेट होगी आपको टाइम टू टाइम सूचित करेंगे, सूचित करते रहे थे और सूचित करते हैं अभी भी और सूचित करते रहेंगे, ठीक है। तो कोई भी सवाल हो comment करना, उस पर वीडियो अगली वीडियो जरूर आएगी अगर सभी के काम का होगा वो। और जैसे ही फॉर्म चलेंगे क्या उसका प्रोसीजर रहेगा उसके लिए कल आपको वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। हम पोस्ट डाल देंगे, अभी तो पोस्ट डालने की और या वीडियो डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज फॉर्म किसी भी टाइम चल सकते हैं। अगर नहीं चले या फिर चल गए, कल सुबह के टाइम न्यूज़पेपर में जो भी अपडेट होगी उसके साथ मिक्स करके हम एक वीडियो डाल दे देंगे। लेकिन अगर ज़्यादा ज़रूरी अपडेट हुई तो एक वीडियो उसी टाइम पे जब अपडेट हमें मिलेगी डाल देंगे, ठीक है। इस वीडियो में यही था, परेशान ना हो। अगर आपकी बैक है तो आप कॉलेज में जाके बात कर सकते हो कि सर मेरी बैक है। हालाँकि वहां से 99% आपको बता रहे हैं कोई जवाब नहीं मिलेगा, क्योंकि उन्हें भी नहीं पता ना फॉर्मेट कैसा रहेगा। जो फॉर्म आएंगे अभी, जो वेबसाइट पे फॉर्मेट बनाया जाएगा उस पर क्या-क्या भरवाया जाएगा पिछले मार्कशीट से, समझ रहे हो ना। तो ये भाई अपडेट है, कोई भी सवाल हो comment करना, कोशिश करेंगे जितना जल्दी हो सके आपके सवालों की रिप्लाई करने की। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram Group की लिंक है, ज्वाइन कर देना, क्योंकि जैसे ही छोटी मोटी अपडेट आती है तुरंत से सबसे पहले वहां पे सूचित किया जाता है। जो फॉर्म भरा जाएगा उसकी लिंक हमारे वेबसाइट पे हम लगा चुके होंगे जब आप इस वीडियो को देख रहे होंगे, और वेबसाइट को चेक कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में, या फिर गूगल पे सर्च कर लेना Online Form Info करके, सबसे ऊपर हमारी वेबसाइट आ जाएगी, ठीक है। तो ये भाई वीडियो थी। बाकी PrivateForm के बारे में टेंशन मत ले, एकदम से फॉर्म को ना भरवाएं, बहुत जरूरी कारण हो तभी उस फॉर्म को जरूर से जरूरी से जरूरत से जल्दी भरवाने की कोशिश करें। एक लास्ट में और अपडेट आपको बताना चाहेंगे कि बहुत जब भी फॉर्म आते हैं, मान के चलो PrivateForm आने तो आज है, लेकिन मान के चलो किसी कारणवश चार दिन बाद आते हैं, तो कैफ़े वाले फॉर्म लेके रख लेते हैं बोल के कि भाई फॉर्म चल गए, जितने जल्दी भरवाओगे आपके कॉलेज फुल ना हो इसलिए हमें कागज़ दे जाओ, तो कागज़ ना दे, तो इसी में आपकी भलाई है। जितने फॉर्म जल्दी भरे जाएंगे उनमें ज़्यादा गलती होने की चांस रहेगी। कैफ़े वाले भी भगवान नहीं होते, हमसे भी गलतियां होती है, ठीक है। आराम से समझदारी के साथ डिसीजन लिया करें। ये फॉर्म ऐसे नहीं है कि जल्दी अगर आप कैफ़े वाला गलती आपके फॉर्म में भरेगा तो कैफ़े वाला नहीं जाएगा, लाइन में लगेगा वहाँ, फॉर यूनिवर्सिटी में जाना आपको पड़ेगा, वो बस बता देंगे कि वेबसाइट की कमी की वजह से ये एरर हुआ है और ये दिक्कत हो गई है, आप उसमें कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि कमी किसकी थी, वेबसाइट की, सारी कमी फिर वेबसाइट की हो जाती है, समझ रहे हो। तो अभी दो दिन रुको, हम जैसी भी अपडेट होगी आपको बताएंगे जब सही तरीका होगा, मतलब दो दिन बाद क्या, कल ही हम एक नई वीडियो लेके आ जाएंगे, ज़रूरत पड़ी तो बीच में भी वीडियो लेके आ जाएंगे, ठीक है। तब आप फॉर्म को भर लेना, फॉर्म में जितनी कमियां होगी हमें हमारी वेबसाइट पर हम डाल देंगे कि भाई इस चीज़ का ध्यान रखें और बाकी फॉर्म भर दें, ठीक है। तो ये भाई वीडियो थी, कोई भी डाउट हो इससे रिगार्डिंग कॉमेंट करना, कोशिश करेंगे जितनी जल्दी हो सके आपके सवालों के रिप्लाई करने की।